स्पाइन में इम्प्लांट या फिर screw या Rod डालना कितना सेफ़ है? अगर आपको कोई मेडिकल प्रॉब्लम है स्पाइन में, जैसे इंस्टेबिलिटी या फ्रैक्चर हुआ है या इन्फेक्शन हुआ है या कोई ट्यूमर की surgery हुई है और आपके डॉक्टर ने आपको बोला है कि इसमें हमने इम्प्लांट डाला है, इम्प्लांट मतलब screw Rod डाला है, तो ये कितना सेफ़ है? नॉर्मली अगर हम सर्वाइकल स्पाइन की surgery की बात करें तो इसमें प्लेट और screw जैसा कंस्ट्रक्ट डलता है या फिर आर्टिफिशियल प्लेट डलती है, या अगर पीछे से surgery करी हो तो उसमें Rod और screw डलता है। इसी तरह से लंबर स्पाइन में या लोअर स्पाइन में नॉर्मली screw और Rod डाले जाते हैं। तो जब हम इम्प्लांट डालते हैं तो ये कितने सेफ़ होते हैं हमारी बॉडी के लिए? इन Implants का नॉर्मली हमारी बॉडी में कोई रिएक्शन नहीं होता। आजकल जो हम इम्प्लांट यूज़ करते हैं, हम ग्रेड वन इंपोर्टेड टाइटेनियम के Implants यूज़ करते हैं, जिनका बॉडी में कोई रिएक्शन नहीं होता। ये इनडेफिनेट टाइम के लिए बॉडी में रह सकते हैं, किसी तरह के इसमें कोई परेशानी नहीं होती, निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जब हम इम्प्लांट डालते हैं तो नॉर्मली हम डबल ऑटोक्लेव करके डालते हैं, जिसका मतलब कि हम उसको दो बार स्टेरलाइज करके डालते हैं ताकि उससे इन्फेक्शन भी ना हो शरीर में किसी तरह का। ये इम्प्लांट पूरी तरह से सेफ़ हैं, ये कोई ऑटो इम्यून रिएक्शन नहीं करते, अच्छी तरह से स्टेरलाइज किए हों तो कोई इन्फेक्शन भी नहीं करते और किसी तरह का टिश्यू इरिटेशन नहीं करते। जो आजकल हम इम्प्लांट डालते हैं स्पाइन में, उसमें तो आप बाद में एमआरआई भी कर सकते हैं। पहले के इम्प्लांट में जब हम स्टील के इम्प्लांट डालते थे तो उसमें एमआरआई नहीं हो पाता था। आजकल तो इन इम्प्लांट में हम एमआरआई भी कर पाते हैं। ये इम्प्लांट पूरी तरह से सेफ़ रहते हैं अगर अच्छी टेक्निक से डाले जाएं और अच्छे से स्टेरलाइज़ किए जाएं। अब इसमें बहुत सारी कंपनीज़ के इम्प्लांट होते हैं, जैसे कुछ इम्पोर्टेड या कुछ इंडियन या कुछ ऐसे भी जो सस्ते आते हैं या महंगे आते हैं। तो अगर इम्प्लांट की क्वालिटी अच्छी है और मैन्युफैक्चरिंग अच्छी है तो फिर इंडियन इम्प्लांट या इम्पोर्टेड इम्प्लांट में बहुत फ़र्क नहीं है। लेकिन अगर कोई बहुत ही अच्छी कंपनी है, जैसे कोई स्विट्ज़रलैंड की, अमेरिका की कंपनी है जिसकी की फिनिशिंग बहुत अच्छी है, जो स्ट्रेंथ है मटेरियल की वो बहुत अच्छी है, तो फिर उस कंपनी के इम्प्लांट हम हमेशा यंग पेशेंट्स में या हाई डिमांड पेशेंट्स में लगाना प्रेफर करते हैं ताकि वो उनकी स्ट्रेंथ या ड्यूरेबिलिटी काफ़ी रहे। अदरवाइज़ अगर Spine Surgery में आपके सर्जन ने आपको इम्प्लांट सजेस्ट किया है तो घबराइए मत, अच्छी कंपनी का अच्छी टेक्निक से इम्प्लांट लगवाइए और आपको फ्यूचर में इससे कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।